नमस्कार दोस्तों, Harshit Dwivedi Education में आपका स्वागत है। मेरा नाम है Vineet Sagar. Indus Waters Treaty के बारे में आपको पता होगा, हमने कई बार इस ट्रीटी के अलग-अलग प्रोविजंस को डिस्कस किया है। तो रिसेंटली Indus Waters Treaty के रिगार्डिंग एक नोटिस इशू किया है government of India, government of Pakistan को। ये नोटिस के कंटेंट्स क्या है वो हम डिस्कस करेंगे। उससे पहले Indus Waters Treaty के बारे में कुछ बेसिक डिटेल्स। इंडस रिवर और इंडस रिवर के पाँच ट्रिब्यूटरीज कौन-कौन सा? झेलम, चेनाब, रवि, ब्यास और सतलज। इन रिवर्स के जो पानी है इसका डिस्ट्रीब्यूशन इंडिया और पाकिस्तान के बीच में किस तरह होना चाहिए, इसे गवर्न करते हैं इंडस वाटर ट्रीटी। ये साइन हुआ था ऑन सितंबर 19, 1960 बिटवीन इंडिया और पाकिस्तान। देखिए 8-9 साल का नेगोशिएशन हुआ था इंडिया और पाकिस्तान के बीच में, तब जाके ये साइन हुआ था 1960 में। और ये ट्रीटी को नेगोशिएट किया था वर्ल्ड बैंक, या फिर आप ऐसे भी बोल सकते हैं इस ट्रीटी में इंडिया और पाकिस्तान को छोड़ के वर्ल्ड बैंक भी एक सिग्नेटरी है। तो ट्रीटी के हिसाब से जो वेस्टर्न रिवर्स है, Indus river, Jhelum river, Chenab river, इन रिवर्स का जो राइट्स है वो पाकिस्तान को दिया हुआ है। और जो ईस्टर्न रिवर्स है, रवि, ब्यास और सतलज, इन रिवर्स का जो राइट्स है वो इंडिया को है। वैसे इस मैप में आप देख सकते हैं कि इंडस रिवर और इंडस रिवर के जितने ट्रिब्यूटरीज है वो सारे इंडिया से होते हुए पाकिस्तान में पहुँचते हैं। तो बेसिकली इधर इंडिया अपर राइपेरियन कंट्री है, इसलिए इंडिया एडवांटेज में है। पर इंडस वाटर ट्रीटी के हिसाब से इंडस रिवर, झेलम रिवर और चेनाब रिवर का जो पानी है उसका राइट्स पाकिस्तान के पास है ना। पर इन तीन रिवर्स का जो पार्ट इंडिया से बहती है या फिर जो पार्ट्स इंडिया के अंदर है उसके ऊपर इंडिया का कुछ लिमिटेड राइट्स है दोस्तों। लिमिटेड राइट्स माने जैसे कि इरिगेशन प्रोजेक्ट्स इंडिया कर सकते हैं, run of the river power plants India install कर सकते हैं, वेरी लिमिटेड स्टोरेज कर सकते हैं, domestic and non consumptive use के लिए पानी यूज कर सकते हैं। ठीक है, इसे छोड़ के जो big hydro electric power projects वगैरह इंडिया कर नहीं सकता, बेसिकली इंडस, झेलम और चेनाब रिवर में। नाउ बाकी जो तीन ईस्टर्न रिवर्स है, रवि, ब्यास और सतलज, इनका 100% राइट्स इंडिया के पास है। नाउ इंडस वाटर ट्रीटी से रिगार्डिंग एक अनहर्ड स्टोरी है। इंडस वाटर ट्रीटी का मेन ऑब्जेक्टिव क्या है? Equitable sharing of Indus water system है ना। पर एक्चुअली इधर इक्विटेबल वाटर शेयरिंग नहीं हो रहा दोस्तों। देखिए इक्विटेबल वाटर शेयरिंग मतलब 50% इंडिया को, 50% पाकिस्तान को मिलना चाहिए, पर एक्चुअली इस ट्रीटी से इंडिया पाकिस्तान को 80.52% ऑफ the aggregate water flow दिया है। इसके अलावा ट्रीटी के टाइम पर इंडिया पाकिस्तान को 83 करोड़ रुपीस दिए थे इन पाउंड स्टर्लिंग। तब का 83 करोड़ आपका कितना होगा आप कैलकुलेट कर सकते हैं। ठीक है, तो 83 करोड़ इन पाउंड स्टर्लिंग दिया था पाकिस्तान को रिप्लेसमेंट कैनाल्स वगैरह बिल्ड करने के लिए।
इतनी जनरोसिटी तो कोई भी कंट्री किसी और कंट्री के साथ किया नहीं है दोस्तों हिस्ट्री में। Now present issue क्या है ये समझने की कोशिश करते हैं। इंडिया पाकिस्तान को नोटिस क्यों भेजा है? वैसे नोटिस के हिसाब से पाकिस्तान इंडिया के साथ इंटर गवर्नमेंटल नेगोशिएशंस शुरू होना चाहिए 90 दिन के अंदर। तो इश्यू क्या है ये समझ लेते हैं। ये issue actually dates back to 2015 when Pakistan requested for appointment of a neutral expert to examine its technical objections to India's Kishan Ganga and Ratle hydroelectric projects. देखिए, करीब पांच छह साल पहले इंडिया किशन गंगा रिवर और चेनाब रिवर में हाइड्रो इलेक्ट्रिक पावर प्लांट का कंस्ट्रक्शन शुरू किया। ये जो किशन गंगा रिवर है ये झेलम रिवर की ट्रिब्यूटरी है। अब देखिए, इंडस वाटर ट्रीटी के हिसाब से झेलम रिवर और चेनाब रिवर का राइट्स पाकिस्तान के पास है, यह बात आपको पता है। तो ऑब्वियस ही बात है, पाकिस्तान ने ऑब्जेक्शन रेज किया। पाकिस्तान के हिसाब से अगर ये हाइड्रो इलेक्ट्रिक प्लांट उधर आएंगे तो पाकिस्तान की तरफ जो वाटर फ्लो है ये कम हो जाएगा। पर देखिए दोस्तों, इंडिया ने इधर इंडस वाटर ट्रीटी का वायलेशन नहीं किया है, क्योंकि मैंने आपको इधर बोला था चेनाब, झेलम और इंडस रिवर के ऊपर इंडिया का भी लिमिटेड राइट्स है। India can set up run of the river power plants. India run of the river hydro electric power plants setup कर सकते हैं इन तीन रिवर्स में। अब आप पूछोगे run of the river power plants मतलब क्या होता है? देखिए, नॉर्मली एक डैम में क्या होता है दोस्तों, या फिर एक हाइड्रो इलेक्ट्रिक पावर प्रोजेक्ट में क्या होता है, बहुत बड़ा एक रिजर्वेयर रहता है, उसमें पानी स्टोर किया जाता है। बेसिकली डैम से पानी को रोके रिजर्वर में पानी को स्टोर किया जाता है, फिर ऊपर से पानी को छोड़ देता है, इसे टर्बाइंस घुमाता है, फिर इलेक्ट्रिसिटी जनरेट होता है, है कि नहीं? पर run of the river power projects में क्या होता है ना दोस्तों, पानी का जो फ्लो है ना वो अगर फास्ट है तो इस तरह बड़े बड़े रिजर्वर्स बनाने की जरूरत नहीं है, वो फ्लो से ही टर्बाइन घुमा लेंगे, समझ रहा है? तो run of the river power projects का एक फायदा यह है, पानी को लार्ज स्केल में स्टोर करने की जरूरत नहीं है। तो इस तरह के run of the river projects India setup कर सकता है, उसमें कोई मना नहीं है। तो ये दोनों जो प्रोजेक्ट है ना, किशन गंगा हाइड्रो इलेक्ट्रिक प्लांट जो 330 मेगावाट का है and Ratle hydro electric plant जो 850 मेगावाट का है, दोनों run of the river hydro electric power station है। पर पाकिस्तान ने क्या बोला, इधर भी पानी का स्टोरेज हो रहा है। हाँ, पानी का स्टोरेज तो हो रहा है, पर उतना नहीं हो रहा है जितना large scale hydro electric power station में होता है। पर पाकिस्तान ने ऑब्जेक्ट किया, पाकिस्तान पहुंच गया वर्ल्ड बैंक के पास। अब स्टोरी काफी फनी है दोस्तों। पाकिस्तान सबसे पहले बोला था कि एक न्यूट्रल एक्सपर्ट को अपॉइंट करना चाहिए इस इश्यू को एग्जामिन करने के लिए। बेसिकली इंडिया ने जो hydro electric power project setup किया है उसके बारे में एग्जामिन करने के लिए।
वैसे मैं आपको बताऊं, इंडस वाटर ट्रीटी के हिसाब से एक परमानेंट इंडस वाटर कमीशन होना चाहिए, जिनका काम है बेसिकली वाटर शेयरिंग को लेके इंडिया और पाकिस्तान के बीच में जो इश्यूज है उसे सॉल्व करना। वैसे इंडस वाटर ट्रीटी में यह भी लिखा है, अगर इंडिया और पाकिस्तान के बीच में वाटर शेयरिंग को लेके कुछ इश्यूज होता है तो सबसे पहले एक न्यूट्रल एक्सपर्ट को अपॉइंट करना चाहिए, जो चीजों को दोनों तरफ से देखेंगे और ये डिसाइड करेंगे कौन सही है कौन गलत है, जो भी है। तो पाकिस्तान ने सबसे पहले यही बोला था कि एक न्यूट्रल एक्सपर्ट को अपॉइंट करना चाहिए करके, पर कुछ साल के बाद पाकिस्तान ने अपना ये डिमांड को रिट्रैक्ट किया और पाकिस्तान पहुंच गया इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ आर्बिट्रेशन में, जो हेग स्विट्जरलैंड में है, ठीक है। पर हुआ क्या है ना, इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ आर्बिट्रेशन ने इंडिया के फेवर में रूल किया 2013 में और इंडिया अपना कंस्ट्रक्शन जारी रखा। फिर से पाकिस्तान वर्ल्ड बैंक के पास पहुंच गया और बोला एक कोर्ट ऑफ आर्बिट्रेशन होना चाहिए करके, पर इंडिया ने बोला भाई कोर्ट ऑफ आर्बिट्रेशन के लिए कोई प्रोविजन नहीं है इंडस वाटर ट्रीटी में, जो भी बातें हैं इंटर गवर्नमेंटल नेगोशिएशन से या फिर बायलैटरल नेगोशिएशन से सॉल्व करना चाहिए, पर पाकिस्तान ने माना नहीं। पर हुआ क्या ना दोस्तों, अभी वर्ल्ड बैंक ने भी यह डिसीजन लिया कि एक न्यूट्रल एक्सपर्ट भी रहेगा, साथ साथ में कोर्ट ऑफ आर्बिट्रेशन भी रहेगा इस इशू को एग्जामिन करने के लिए। तो ये गलत है ना। तो इंडिया ने वर्ल्ड बैंक को बोला भाई ये कोर्ट ऑफ आर्बिट्रेशन और न्यूट्रल एक्सपर्ट ये दोनों का जो प्रोविजन है ना, ये इंडस वाटर ट्रीटी में कहीं लिखा नहीं है, जो भी इशू है हम आपस में बात करके सुलझाएं। वैसे देखा जाएगा तो पाकिस्तान फालतू में बहस कर रहा है, इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ आर्बिट्रेशन भी यही रूल किया था, क्योंकि किशन गंगा रिवर और चेनाब रिवर का जहाँ पे सबसे कम वाटर फ्लो है ना, उधर ही ये प्रोजेक्ट्स को इंस्टॉल किया है। तो ये प्रोजेक्ट की वजह से पाकिस्तान की ओर जो वाटर फ्लो है उस पर कोई फर्क नहीं पड़ रहा है। तो कुल मिला के गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने अभी पाकिस्तान को एक नोटिस भेजा है कि 90 डेज के अंदर इंटर गवर्नमेंटल नेगोशिएशन शुरू होना चाहिए। That is the way out. I hope आपको वीडियो इंफॉर्मेटिव लगा होगा। Thank you for watching, bye bye, have a nice. तो कुल मिला के अब इंडिया पाकिस्तान को एक नोटिस भेजा है कि 90 डेज के अंदर intergovernmental negotiations on Indus water treaty शुरू होना चाहिए करके, क्योंकि देखिए दोस्तों, ऐसा कोई कोर्ट ऑफ आर्बिट्रेशन की जरूरत नहीं है, जो भी इश्यूज है वो आपस में बात करके सॉल्व किया जा सकता है। अगर पाकिस्तान को कोई डाउट है वो पूरा हम उन्हें समझाने के लिए तैयार है। तो I hope video आपको इन्फॉर्मेटिव लगा होगा। Thank you for watching, bye bye, have a nice day.